सीधा पॉइंट पे चलते हैं। अगर इस फेस्टिव सीजन आप भी कोई बढ़िया टीवी लेने का सोच रहे हो और कंफ्यूज हो कौन सा साइज लेना चाहिए, कौन सी ब्रांड लेनी चाहिए, कौन सा टीवी लेना चाहिए, तो आज आप सही वीडियो में पहुंच चुके हो, जिसमें मैं आपको बताऊंगा 32 इंच के टीवी से लेके 55, 65 या 75 इंच तक के टीवी तक, जिसमें आपको बजट के अंदर या प्रीमियम सेगमेंट के अंदर कौन सा टीवी लेना चाहिए और कौन से बेस्ट पिक्स है इस फेस्टिव सीजन Amazon Flipkart की सेल के अंदर। तो वेट इस बात कर रहे हैं, डायरेक्ट चलते हैं इस वीडियो में। So let's check it out. Video में आगे बढ़ने से पहले अगर आपका डिसाइडेड है कि आपको कौन से साइज का टीवी लेना है, तो मैंने डिस्क्रिप्शन में टाइम कोड्स डाल दिए, आप डायरेक्टली उसी टाइम कोड पे जाके चेकआउट कर सकते हो कि आपका जो टीवी साइज है उसमें कौन कौन से टीवी आते हैं। सेकेंडली, अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हो और आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो डेफिनेटली कर लो, क्योंकि बहुत सारी टेक वीडियोज और टेक में हेल्प वाली वीडियोज हम लाते रहते हैं, तो उसके लिए सब्सक्राइब जरूर कर लेना। और अब स्टार्ट करते हैं हमारे जो है शोडाउन से। सबसे पहले है हमारे 32 इंचेस के टीवी। इस सेगमेंट के अंदर सारे HD TV आते हैं, फुल HD नहीं देखने को मिलता आपको, सारे HD TVs है। और हमारी पूरी ही लिस्ट में सारे स्मार्ट टीवीज है, जिसके अंदर कुछ स्मार्ट टीवीज है, कुछ कंपनी के अपने सॉफ्टवेयर है, कुछ गूगल टीवीज है, तो वो सारी चीजें हैं। साथ साथ उन टीवी की एक स्पेसिफिक हाईलाइट जो है, एक अच्छा फीचर जिसके कारण आपको उस टीवी को लेना चाहिए, उन सब की बात करेंगे। तो 32 इंच में सबसे पहले स्टार्ट करते हैं पहले टीवी से, जो कि है Redmi Fire TV। अब एक चीज और, इस पूरी लिस्ट में मैंने रैंकिंग नहीं की हुई है, मैंने सिर्फ पिक्स डाले हुए हैं। जो मेरा पर्सनल फेवरेट होगा किसी लिस्ट में वो मैं आपको बता दूंगा, बट मैं फीचर्स और टीवी की अच्छी परफॉर्मेंस के अकॉर्डिंग आपको बता रहा हूँ। कोई पर्टिकुलर रैंकिंग नहीं है कि पहले नंबर पे कौन है, दूसरे नंबर पे कौन है। तो सबसे पहले हमने रखा हुआ है Redmi Fire TV को। ये टीवी का प्राइस 10,000 रुपीज है, बट कार्ड डिस्काउंट और Amazon के वाउचर वगैरह लगा के आपको 8,000 रुपए में, केवल 8,000 रुपए में एक 32 इंच का टीवी देखने को मिल जाता है। टीवी बहुत कमाल का है, पिक्चर क्वालिटी बहुत कमाल की है। और जैसा कि मैंने बताया ये Redmi Fire TV है, तो Amazon की जैसे जो Fire TV stick होती है ना, तो Fire TV वाला सपोर्ट आपको इसके अंदर देखने को मिल जाएगा। तो काफी बढ़िया आपका स्मार्ट टीवी ये आपको देखने को मिल जाता है। बात करते हैं सेकंड टीवी की, तो सेकंड है हमारा MI 5A। अभी जो टीवी है ये Redmi वाले से थोड़ी सी अच्छी पिक्चर क्वालिटी दे देता है, साथ ही साथ इसका डिजाइन थोड़ा सा बेटर है क्योंकि इसके अंदर आपको बेजललेस डिजाइन देखने को मिल जाता है। और इसका प्राइस आपको 11,500 रुपए इस सेल में देखने को मिल जाएगा। थोड़ा बहुत ऊपर नीचे सेल पे डिपेंड करता है कि आप कौन सी सेल में वीडियो देख रहे हो और कौन सी सेल में आप इसे परचेज करने वाले हो। प्लस कार्ड डिस्काउंट वगैरह जो आपको देखने को मिल जाएंगे वो सारे सेपरेट है। इसके अंदर Redmi वाले से जैसे मैंने बताया जो एडवांटेज है, बेजललेस डिजाइन आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि कमाल का लुक इस टीवी को दे देता है। नेक्स्ट मेरा पर्सनल फेवरेट इस लिस्ट के अंदर है Acer का जो नया नया लॉन्च है 32 इंच का टीवी। जो सारे टीवी के लिंक्स है डिस्क्रिप्शन में आपको देखने को मिल जाएंगे, आप वहां जाके चेकआउट कर सकते हो। इस टीवी के अंदर 2-3 हाईलाइटिंग फैक्टर है, जैसे कि 5 गीगाहर्ट्ज के बैंड का सपोर्ट। तो आपके पास अगर इंटरनेट अच्छा है और डुअल बैंड राउटर लगा हुआ है तो उसकी हाई स्पीड का यूज ये काफी अच्छी तरह कर सकता है। इसके अंदर आपको HDR10 का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा, फ्रेमलेस डिजाइन देखने को मिल जाएगा। और ये सारी चीजों को मिला के ये बहुत ही कमाल का 32 इंच का टीवी बन जाता है। इसको डेफिनेटली आप ले लेना अगर आप सोच रहे हो कि मेरा बेस्ट पिक कौन सा है, तो डेफिनेटली एसर का टीवी बहुत ही कमाल का है। अगला है व्यू का 32 इंच का टीवी, ये भी बहुत कमाल का है, काफी बढ़िया प्राइस में आपको देखने को मिल जाएगा। इसका प्राइस आपको 14,000 रुपये देखने को मिल जाएगा और ये भी काफी बढ़िया टीवी है। इसके बाद 32 इंच में मेरा फाइनल पिक जो कि है OnePlus की तरफ से Y series का टीवी। ये टीवी बहुत ही कमाल का है, इसका प्राइस भी आपको 13,990 मतलब 14,000 रुपये देखने को मिल जाएगा प्लस का डिस्काउंट। और ये भी टीवी बहुत ही कमाल का है। अब 32 इंच में जो हमारे बजट वाले टीवीज थी उनकी बात होगी। अब थोड़ा स्क्रीन साइज बढ़ा लेते हैं और बात कर लेते हैं 40 इंच के टीवीज की, और उसके बाद धीरे धीरे स्क्रीन साइज बढ़ाते जाएंगे और आपको सारे प्रीमियम सेगमेंट के टीवीज की तरफ लेके चलेंगे। तो 40 इंच की टीवीज में सबसे पहले कमाल की बात, ये जो सारे टीवीज है सारे HD नहीं फुल HD support करते हैं, तो 32 इंच के मुकाबले काफी आपको अच्छी पिक्चर क्लैरिटी देखने को मिल जाएगी। और सबसे पहला पिक मेरा इसके अंदर है Mi 5A, जो हमारा 32 इंच का था ना, उसी में जो है 40 इंच का आपको मॉडल देखने को मिल जाएगा और ये भी बहुत ही कमाल का है। डिजाइन इसका फ्रेमलेस डिजाइन आपको देखने को मिल जाएगा। सॉफ्टवेयर सपोर्ट जो MI का खुद का UI है, पैच वॉल, वो आपको देखने को मिल जाएगी। तो मतलब आपका ये वाला टीवी भी स्मार्ट टीवी है और इसका प्राइस 20,000 रुपए है, प्लस कोई कार्ड डिस्काउंट अगर आपको देखने को मिल जाता है तो और भी कमाल की बात है। सेकंड है, अगर आपको 20,000 थोड़ा प्राइस सेगमेंट ज्यादा लग रहा है, आप 2-3 हजार इसमें भी प्राइस कट करना चाहते हो, तो इसी में इसका पुराना जनरेशन वाला Mi 4A वो आपको देखने को मिल जाएगा, जिसका प्राइस 18,000 रुपए है। मोटा मोटी फीचर सेम है, बस इसका डिजाइन जो है थोड़ा नया कर दिया गया है और हल्का सा प्रोसेसर को अच्छा कर दिया गया है। उसके अलावा आप Mi 4A की तरफ भी जा सकते हो, वो भी बहुत कमाल का टीवी है। नेक्स्ट है मोटोरोला की तरफ से मोटोरोला ZX2। इसका प्राइस भी आपको 20,000 रुपये देखने को मिल जाएगा। बट इस टीवी की कमाल की बात यह है, इसके अंदर आपको डॉल्बी विजन और डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा, जिसकी मदद से ये टीवी बहुत कमाल का पिक हो जाता है। इसके बाद है OnePlus का, थोड़ा प्रीमियम सेगमेंट में चला जाता है OnePlus का Y1। ये टीवी बहुत ही ज्यादा कमाल का है और इसका प्राइस 27,999 मतलब 28,000 रुपये आपको देखने को मिल जाएगा। टीवी बहुत कमाल का है, फीचर लोडेड है, आपको OnePlus का जो UI है वो देखने को मिल जाएगा और ये भी स्मार्ट टीवी है, तो काफी अच्छे फीचर्स आपको इस टीवी से भी देखने को मिल जाएंगे। और उसके बाद जो मेरा लास्ट पिक है वो है एसर की तरफ से एसर एडवांस। इसका प्राइस आपको 17,000 रुपये देखने को मिल जाएगा। सारे लिस्ट में सबसे कम प्राइस इस टीवी का है और ये टीवी उतना ही जानदार भी है। इन सब में से आप कोई भी पिक कर सकते हो, ये सारे ही बहुत कमाल के 40 इंच के टीवीज आपको देखने को मिल जाएंगे। सारे ही स्मार्ट टीवीज है और सारे ही फुल HD support करते हैं, तो आपके लिए बहुत ही कमाल की बात है। ये तो हमने बात कर ली 43 इंच के अंदर बजट सेगमेंट की। और अगर आप ऐसे बंदे हो जो 43 इंच के अंदर प्रीमियम सेगमेंट देख रहे हो, जिसके अंदर आपको काफी ज्यादा बढ़िया पिक्चर क्लैरिटी देखने को मिल जाएगी OLED displays वगैरह जो होती है उनकी मदद से, तो उनके लिए भी मैं पर्टिकुलर लिस्ट लेके आया हूँ, जिसके अंदर आपको कुछ मॉडल्स मैं बता देता हूँ। काफी हाई एंड मॉडल है और इनके प्राइस भी थोड़े से प्रीमियम सेगमेंट में आते हैं। तो ये दो मॉडल देख सकते हो आप अपनी स्क्रीन पर, ये दोनों मॉडल सोनी की तरफ से आते हैं और इन दोनों मॉडल का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। इनका प्राइस 41,000 रुपीज और 63,000 रुपीज है और इस प्राइस पे ये दोनों ही टीवी काफी प्रीमियम है, आपको काफी बढ़िया क्लैरिटी देखने को मिल जाती है, साथ साथ सोनी जैसी बड़ी ब्रांड है उसका ट्रस्ट भी देखने को मिल जाता है। इसके बाद बात करते हैं दूसरी ब्रांड की जो क्या है LG। LG के इस लिस्ट में मैंने 3 टीवीज डाले हैं। पहला टीवी आपको OLED technology में आ जाता है, जिससे आपको बहुत ही कमाल की पिक्चर क्लैरिटी देखने को मिल जाएगी और उसका प्राइस 88,000 रुपीज है। इसके बाद इनकी थोड़ी सी मीडियोकर वाली टेक्नोलॉजी है जो कि नैनोसेल टेक्नोलॉजी है। इजी LED से थोड़ा ऊपर होता है और OLED से थोड़ा नीचे होता है। इसका प्राइस आपको अराउंड 37,000 रुपीज देखने को मिल जाएगा। और इसके बाद LG का एक और मॉडल है जो कि LED वाला है, नॉर्मल मॉडल आ जाता है और उसका प्राइस 28,000 रुपीज है। और LG के तीनों ही टीवीज बहुत ही दमदार है। इनके जो है फोटोज आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हो और जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, आप वहां जाकर चेकआउट कर सकते हो। तीनों ही टीवी बहुत कमाल के हैं। और एक बात मैं आपको बताना चाहूंगा कि LG और सैमसंग ही ऐसी दो ब्रांड्स है जो कि डिस्प्ले मैन्युफैक्चर करती है। टीवी में सबसे इंपॉर्टेंट डिस्प्ले होती है, मतलब ऑडियो भी होती है, बट डिस्प्ले सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है क्योंकि वो टेलीविजन है ऑब्वियसली। तो उसके अंदर जो बाकी सारी ब्रांड्स है सारी सैमसंग और LG से ही लेती है। तो अगर आप 43 इंच या 55 इंच की टीवी की तरफ जाते हो तो हल्का सा मैं रिकमेंड करूंगा LG या सैमसंग की तरफ आप हल्का सा बेंड रहना, क्योंकि वो ही बहुत तगड़े वाले डिस्प्ले मैन्युफैक्चरर है। हालांकि बाकी ब्रांड्स के भी टीवीज बेकार नहीं है क्योंकि उन्होंने पैनल तो सैमसंग और LG से ही लेना है, बट स्टिल एक आपको ओवरऑल बता रहा हूँ, बस स्टिल एक फैक्ट चेक था जो मैंने आपको बता दिया। इसके बाद है सैमसंग के ही, इसके सैमसंग के भी मैंने 3 टीवीज डाले हैं। सबसे पहला सैमसंग फ्रेम, मेरा पर्सनल फेवरेट। ये टीवी दीवार पे लगा दो तो ऐसा लगता है कि पेंटिंग टांगी हुई है, बहुत ही ज्यादा स्लिम है। और इसका जो 43 इंच वाला वेरिएंट है वो आपको देखने को मिल जाएगा 57,000 रुपीज का। इसके बाद जो सैमसंग की क्रिस्टल सीरीज आती है उसके अंदर आपको दो टीवी और मैंने बता दिए, दोनों ही 27-28 हजार रुपए के देखने को मिल जाएंगे और वो दोनों टीवी बहुत कमाल के हैं। LED technology है, QLED नहीं है, जो कि आपको सैमसंग फ्रेम में QLED technology देखने को मिल जाती है, जो कि बहुत ही कमाल के कलर्स और बहुत कमाल की पिक्चर क्वालिटी प्रोड्यूस करती है। तो ये सारे थे 43 इंच के टीवी। अब एक स्टेप और आगे चलते हैं और अब बात कर लेते हैं हमारे 55 इंच के टीवी की। ये वीडियो मुझे पता है ऑलरेडी काफी बड़ी हो चुकी है और बड़ी होने वाली है, इसलिए मैंने आपको बोला था कि अगर आपने टाइम कोड्स नहीं देखे और आपको पर्टिकुलर उसी प्राइस की टीवी को देखना है तो आप जो डिस्क्रिप्शन में जाके टाइम कोड चेकआउट कर सकते हैं। 55 इंच के टीवी सारे जो मैं बताने वाला हूँ 4K clarity के है, तो 4K clarity आपको बहुत कमाल की 55 इंच के टीवी में देखने को मिल जाएगी। और इसमें भी दो सेगमेंट में बांटा हुआ है, पहले मैं बजट वाले बताऊंगा और उसके बाद आपको प्रीमियम सेगमेंट बताऊंगा। बजट के अंदर अगर हम स्टार्ट करेंगे तो सबसे पहले आते हैं हमारे MI के टीवी। इसके अंदर 2-3 मॉडल है। सबसे पहला है MI 5X, बहुत ही कमाल का टीवी है, बहुत ही कमाल की पिक्चर क्लैरिटी है और फ्रेमलेस डिजाइन आपको देखने को मिल जाएगा। सेकंड है Xiaomi की तरफ से जो X series आई है, लेटेस्ट लॉन्च है इसका, तो इसका प्राइस आपको नॉर्मल वाले जो 2022 वाली X series थी या 5X है इससे हल्का सा ऊपर देखने को मिलेगा, बट प्रोसेसर और ओवरऑल पिक्चर क्वालिटी और डिजाइन के अंदर आपको थोड़ी बहुत इंप्रूवमेंट हर जगह देखने को मिल जाएगी। बात करें इन दोनों ही टीवीज के प्राइस की, तो जो MI X Pro है इसका प्राइस आपको 44,000 रुपीज में देखने को मिल जाएगा और 44,000 रुपीज में बहुत ही कमाल का 55 इंच का टीवी है। और बात करें अगर MI 5X की या फिर इससे पुराने वाला जो X series वाला मॉडल था, जो 2022 वाला मॉडल था, वो भी आपको 44-45,000 रुपीज में देखने को मिल जाएगा। जो X Pro है उसका प्राइस हो सकता है सेल के बाद थोड़ा सा बढ़ जाए, तो इस सेल में डेफिनेटली इस प्राइस पे उसे खरीद लेना, बहुत ही कमाल की डील देखने को मिल रही है आपको। अब बात कर लेते हैं बाकी टीवी की, तो इसके अंदर एक और है VU company, उसका आपको ग्लोलेट टीवी देखने को मिल जाता है। ये भी बहुत कमाल का है, सारे स्मार्ट फीचर्स आपको देखने को मिल जाते हैं और बहुत ही कमाल की पिक्चर क्लैरिटी देखने को मिल जाती है।
प्लस साउंड भी इसका अच्छा है। और इसका प्राइस आपको 39,990 मतलब 40,000 रुपये देखने को मिल जाएगा। और 40,000 रुपये में ये टीवी भी बहुत ही कमाल का है। बजट के अंदर एक और ऑफरिंग हमारे पास तोशिबा की तरफ से भी आ जाती है। मुझे पता है काफी लोग तोशिबा का टीवी नहीं लेने वाले हैं, बट स्टिल तोशिबा का टीवी भी काफी कमाल का होता है और काफी अच्छी जो बिल्ड क्वालिटी है, पिक्चर क्लैरिटी है, साउंड है, वो आपको देखने को मिल जाएगी। ये वाला मॉडल आप अपनी स्क्रीन में देख सकते हो, पूरा मॉडल नंबर नाम मैं पढ़ूंगा तो बहुत ही लंबा है। हालांकि ये टीवी कमाल का इसीलिए है क्योंकि ये 4K के साथ साथ नॉर्मल LED नहीं, QLED technology के साथ आता है, तो आपको बहुत ही कमाल की पिक्चर क्लैरिटी इस टीवी से भी देखने को मिल जाएगी। और इसका प्राइस भी काफी रीजनेबल 40,000 रुपीज आपको इस सेल में देखने को मिल जाएगा। अगला है 55 इंच के टीवी में सबसे सस्ता टीवी जो कि है एसर एडवांस। अगर आपका बजट काफी टाइट है तो आप इस टीवी की तरफ जा सकते हो। इसका प्राइस है केवल 32,000 रुपए और 32,000 रुपए में आपको बड़ा 55 इंच का टीवी देखने को मिल जाएगा विथ सारे स्मार्ट फीचर्स और काफी बढ़िया 4K clarity और LED display आपको इसमें देखने को मिल जाएगी। तो बात कर लेते हैं 55 इंच के अंदर ही प्रीमियम सेगमेंट की, कि आपके पास पैसा है और आप चाहते हो कि 55 इंच में बहुत ही कमाल का टीवी देखने को मिले, तो उसमें कौन कौन से ऑप्शन आपको देखने को मिल जाते हैं। तो स्टार्ट करते हैं सैमसंग से। सैमसंग का फ्रेम टीवी, मैंने इसका इन डेप्थ review भी किया हुआ है कि सैमसंग फ्रेम 55 इंच का ही लगाया हुआ है, बहुत ही कमाल की पिक्चर क्लैरिटी देता है आपको। QLED इसकी डिस्प्ले है, साउंड इसका बहुत बढ़िया है और फ्रेम ऐसे इसका नाम बताता है ना कि फ्रेम लग जाएगा ना दीवार पे, ऐसा लगेगा कि एक पिक्चर फ्रेम लगा रखी है, ऐसा लगेगा यानी कि टीवी लगा रखा है। तो बहुत ही कमाल का टीवी है, आप इसे ले सकते हो। दूसरा टीवी सैमसंग की तरफ से आ जाता है क्रिस्टल सीरीज का, ये भी टीवी बहुत कमाल का है। ये LED display में है, QLED में नहीं है और काफी अच्छी पिक्चर क्लैरिटी इससे भी आपको देखने को मिल जाएगी। इनके प्राइस साथ साथ आपको स्क्रीन पे भी देखने को मिल जाएंगे, तो आप इनके प्राइस भी देख के हिसाब लगा सकते हो कि आपको कौन सा लेना चाहिए। इसके बाद बात कर लेते हैं सोनी की। सोनी की मैं यहाँ पे दो मॉडल लेके आया हूँ, दोनों मॉडल एक OLED वाला है तो काफी कंट्रास्ट आपको, जैसा आपके फोन AMOLED वाले डिस्प्ले वाले होते हैं ना कि काफी पिच ब्लैक देखने को मिलते हैं और HDR performance काफी बढ़िया देखने को मिल जाती है। तो सेम इस सोनी का जो OLED TV है 80L, ये आपको देखने को मिल जाएगा। इसका प्राइस थोड़ा सा अजीब रहता है, मतलब I recommend कि इसे आप ऑनलाइन खरीदने से बढ़िया ऑफलाइन खरीदो। ऑफलाइन में काफी अच्छा प्राइस आपको देखने को मिल जाता है क्योंकि ऑनलाइन इसका प्राइस 1.5 लाख से लेके 1.8 लाख तक वेरी करता रहता है, तो हिसाब लगाना काफी मुश्किल है कि कौन सा सही प्राइस मिल रहा है। आप ऑफलाइन में ट्राई करो, मार्केट में आपको इसका अच्छा प्राइस देखने को मिल जाएगा। सेकेंडली है सोनी का 82L, ये OLED technology में नहीं आता, ये नॉर्मल आपकी टेक्नोलॉजी में आता है और इस टीवी का प्राइस 82,000 रुपीज देखने को मिल जाएगा और काफी कमाल के फीचर्स और काफी कमाल की पिक्चर क्लैरिटी आपको इस टीवी से देखने को मिल जाएगी। अब बात कर लेते हैं अगले टीवी की जो कि है LG की तरफ से, LG का A3। ये टीवी OLED display में आता है और बहुत ही कमाल का टीवी है, मतलब इसकी picture clarity one of the best मानी जाती है। काफी कमाल के रिच कलर्स आपको LG की इस डिस्प्ले से देखने को मिल जाएंगे और इसका प्राइस आपको 1,15,000 रुपए देखने को मिल जाएगा। इस प्राइस में कार्ड डिस्काउंट वगैरह लगा लेना तो आपको बहुत ही कमाल का टीवी LG का A3 देखने को मिल जाएगा। A3 latest model 2023 का, तो वो भी काफी अच्छी बात है कि आप लेटेस्ट मॉडल की तरफ जाओ। थोड़े बहुत पैसे बचाने हैं तो आप A2 की तरफ भी जा सकते हो जो कि पिछले साल का मॉडल है, वो भी आपको काफी अच्छी क्लैरिटी दे देगा, बट मैं रिकमेंड करूंगा आप A3 की तरफ ही जाओ। इसके बाद LG की तरफ से ही एक बहुत ही प्रीमियम टीवी आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि QLED display support नहीं करता, नैनो सेल डिस्प्ले होती है वो भी बहुत कमाल की होती है और ये टीवी भी बहुत ही अच्छा है। इसको भी मैं रिकमेंड करूंगा कि आप ऑफलाइन मार्केट से ट्राई करो लेने का, क्योंकि ऑनलाइन इसका प्राइस बहुत ही अजीब सा रहता है ऊपर नीचे, तो ऑनलाइन इस वाले टीवी को मैं रिकमेंड नहीं करूंगा लेना। ये सारे टीवी थे हमारे 55 इंच के बहुत ही कमाल की परफॉर्मेंस के साथ, आपको बहुत ही कमाल की picture clarity, audio performance, Dolby Vision, Dolby Atmos, ये सारी चीजें आपको देखने को मिल जाएगी। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाल दिए हैं सारे टीवीज के, आप उन्हें जाकर चेकआउट कर लेना। 55 इंच के टीवीज की बात हो गई, अब बात कर लेते हैं 65 इंच के टीवीज की कि 65 इंच में आपको कौन कौन से टीवी लेने चाहिए और कौन से कमाल के टीवी है। इसके लिए मैं वीडियो ज्यादा एक तो लंबी नहीं करना चाहता, शॉर्ट में बताना चाहता हूँ। तो जो जो टीवीज मैंने 55 इंच में बताए, सारे टीवी के मॉडल आपको 65 इंच में देखने को मिल जाएंगे, तो आप डेफिनेटली उन्हें चेकआउट कर लेना। अमेज़न पे ऑब्वियसली कोई भी टीवी का आप लिंक खोलोगे ना तो 65 इंच पे जो 55 इंच पे क्लिक कर देना है, 65 पे क्लिक कर देना, वो आपको 65 इंच में भी कमाल के टीवी देखने को मिल जाएंगे। 55 और 65 जनरली सेम ही रहता है जो इनका टीवी के मॉडल्स रहते हैं, क्योंकि इसमें ज़्यादा डिफरेंशिएट नहीं कर पाते। बट इसके बाद जो हमारा सेगमेंट है 75 इंच के टीवीज, उसके लिए मैंने कुछ पिक करके निकाले हुए हैं कि 75 इंच के अगर आपको टीवी लेने हैं, 75 इंच के पूरा होम थिएटर वाला एक्सपीरियंस आपको चाहिए। 75 इंच कितना, अगर 75 इंच टीवी मेरे आगे रखा होता तो आप कुछ भी नहीं देख पाते, आपको होम थिएटर का एक्सपीरियंस वहीं पे आ जाता। तो बहुत ही कमाल का बड़ा साइज हो जाता है 75 इंच वाला टीवी। तो 75 इंच में सबसे पहले रिकमेंडेशन है मेरी सैमसंग का फ्रेम। प्राइस इसका काफी हाई चला जाता है वैसे 75 इंचेस में, बट अगर आपको 75 इंचेस का बहुत ही कमाल का टीवी चाहिए तो QLED display के साथ ये सैमसंग का फ्रेम टीवी बहुत ही ज्यादा कमाल का है। सेकेंड ऑप्शन बजट के अंदर आ जाता है थोड़ा सा, एसर एडवांस, बहुत ही कमाल का टीवी है, 75 इंचेस का टीवी है। इसका प्राइस आपको देखने को मिल जाएगा केवल 80,000 पे। तो सबसे अल्ट्रा बजट के अंदर जो अगर आपको 75 इंच का टीवी चाहिए तो 80,000 रुपीज में एसर एडवांस बहुत ही कमाल का टीवी है। तो 75 इंचेस में जो MI का QLED TV है वो भी बहुत ही कमाल की परफॉर्मेंस देता है। उसका प्राइस भी 1,20,000 रुपये के आसपास है, आपको एग्जैक्ट प्राइस आपकी स्क्रीन पे देखने को मिल जाएगा। प्लस जो कार्ड डिस्काउंट है वो भी डेफिनेटली आप ऐसे टीवीज में तो डेफिनेटली कार्ड डिस्काउंट लगा के फायदा उठा लेना, क्योंकि इतना प्राइस पे कर रहे हो तो कहीं ना कहीं तो आप थोड़े बहुत पैसे बचाना चाहोगे ही। और इसके बाद एक और टीवी जो मेरा रिकमेंडेड है वो है व्यू का मास्टरपीस ग्लो। ये टीवी एक ऐसा टीवी है जो कि थोड़ा सा अंडररेटेड है, लोगों को लगता है इतना कमाल का नहीं है और कमाल की पिक्चर क्लैरिटी नहीं देता, बट एक्चुअल में प्रैक्टिकल यूज के सिनेरियो में बहुत ही ज्यादा कमाल का टीवी है। और डेफिनेटली अगर आप 75 इंच का टीवी देख रहे हो तो इसको एक रिकमेंडेशन में रखना चाहिए कि चूज करने के लिए एटलीस्ट एक और ऑप्शन आपके पास अच्छा खासा देखने को मिल जाएगा। बाकी अगर आप 75 इंचेस का टीवी देख रहे हो और बहुत ही कमाल की OLED display चाहिए आपको, बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस चाहिए डिस्प्ले की, तो LG का OLED TV definitely try कर सकते हो 75 इंचेस वाला। अच्छे इसके मॉडल्स ऑनलाइन अवेलेबल नहीं है, तो इसके लिए आप ऑफलाइन स्टोर विजिट कीजिए और वहां पे 75 इंचेस का पर्टिकुलरली LG के स्टोर में चले जाना और वहां पर आप डेफिनेटली ट्राई करके कि आपके फीचर्स के अकॉर्डिंग कौन सा बेस्ट है उसकी तरफ भी जा सकते हो। ऑनलाइन मॉडल थे जो मैंने आपको बता दी, ऑफलाइन में आप LG को डेफिनेटली ट्राई आउट कर लेना। और मैं उम्मीद करता हूं कि इतनी लंबी वीडियो के बाद जिसमें मैंने एक एक टीवी के बारे में बताया, एक एक प्राइस सेगमेंट में और एक एक स्क्रीन साइज के हिसाब से आपको हेल्प होगी कि इस फेस्टिव सीजन आपके घर में आप कौन सा टीवी लाने वाले हो। सारे ही टीवी के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिए हैं, ऑफलाइन वाले छोड़ के, और आप डिस्क्रिप्शन में जाके उन्हें बाय कर सकते हो। और ऐसी और कमाल की वीडियोस के लिए मैं दोबारा बोलूंगा, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लेना। मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye, have a nice day.